All my respected viewers, very good morning to all of you. आज की वीडियो में हम 21 बाय 42 फीट में घर का नक्शा दिखाएँगे। वीडियो को पूरा देखिएगा और किसी को डाउट रहा या फिर हाउस प्लान चाहिए, फ्रंट एलिवेशन डिज़ाइन चाहिए, थ्री डी कट सेक्शन design चाहिए तो हमारा मोबाइल नंबर एट ज़ीरो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, eight zero nine five six one five double one three, इस पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा इसका जो पीडीएफ लिंक आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, उस लिंक को आप क्लिक करने के बाद वहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए इस प्लान के बारे में मैं डिस्कस करूँगा। 21 फीट इस तरह से, ये जो लंबाई में आप देख रहे हैं 42 फीट है, टोटल में क्या है 42 फीट। इधर जो आपका पार्किंग एरिया 10 फुट 9 इंच बाय 14 फुट में लिया गया पार्किंग। इधर आप वेस्ट फेसिंग के लिए घर सबसे बेस्ट और उचित है, वेस्ट फेसिंग का ये बना हुआ है। यहाँ पर आपका हॉल 10 फुट 9 इंच बाय 15 फुट 6 इंच में जो है एक हॉल बनाया गया। यहाँ से जो है आप एंटर करते हैं बेडरूम 10 फुट 9 इंच बाय 11 फुट में, ये आपका बेडरूम बन रहा है। इधर जो है आप स्टोरेज के लिए जगह बना सकते हैं, कबोर्ड, शेल्व्स वो सब। यहाँ पर जो किचन आपको मिल रहा है नौ बाय बारह फीट विथ वॉश एरिया। जैसे कि देखिएगा जब भी आप किचन बनाते हैं वहाँ पर जो है यूटिलिटी ज़रूर बना लीजिएगा। नौ फीट बाय बारह फीट में जो किचन आपको मिल रहा है, इसके साथ यहाँ पर एक डोर जिसका विड्थ थ्री फीट तक ले सकते हैं, अगर जगह कम पड़ रहा तो दो फीट नौ इंच तक भी ले सकते हैं। ब्रिक वर्क में बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद किचन से अब देखो हॉल में जो बैठे लोगों को प्राइवेसी चाहिए, यहाँ पर लोग क्या कर रहे हैं या फिर कौन-कौन है आपके घर के फैमिली मेम्बर्स, तो वहाँ पर डिस्टर्ब नहीं होना बोल के एक कॉमन एंट्रेंस दिया गया। यहाँ से जो है आप बाथरूम में जा सकते हैं सेपरेट, और उसके साथ जो है टॉयलेट रूम सेपरेट बनाने से फ़ायदा यही है कि आपको आ, कोई एक मेंबर बाथरूम में गए तो दूसरा मेंबर वॉश एरिया में, वाटर क्लोजेट एरिया में जा सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा बेडरूम नौ बाय दस फुट तीन इंच में विथ एक विंडो यहाँ पर लिया गया स्टेयरकेस के बाजू में। इस तरह से प्लान। अब बात करते हैं कॉलम पोजीशंस के बारे में। यहाँ पर first, second, third, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen number of columns में आप बना सकते हैं इसको। टोटल खर्च की बात करें तो अप्रोक्सीमेट आपको ट्वेल्व लाख रुपीज़ का जो खर्चा आ जाएगा एक खूबसूरत मकान बनाने के लिए। ओके, एंड वॉल्स की बात करें तो ये जो आउटर वॉल है नौ इंच का लीजिएगा, ये भी नौ इंच, यहाँ पे एक नौ इंच लीजिए। बाकी का जो है पार्टीशन वॉल रहते हैं ये सिक्स इंच का लेना आप लोग, ये जो है सिक्स इंच, सिक्स इंच या फिर थ्री सिंगल ब्रिक वर्क मान लीजिएगा। तो टोटल कंस्ट्रक्शन आ जाता है दस से बारह लाख रुपए तक। एंड वॉल्स की बात करें तो उतना ये नौ इंच और विंडो की साइज़ हॉल में फोर बाई फोर या फिर आप सिक्स बाई फोर भी लीजिएगा। जब आप एक स्लाइड करें तो सिर्फ आपको थ्री फीट का टोटल ओपनिंग रहता, तो सिक्स बाई फोर का भी आप ले लीजिएगा यहाँ पे। उसके साथ जो है यहाँ पे एक विंडो लीजिएगा, इधर एक, इधर एक आता, किचन में भी लिया गया, ये वॉश एरिया में एक विंडो। एंड ये जो एरिया में कहीं पर भी ऑफसेट एरिया नहीं दिया हुआ है, मेरा एक ओपिनियन है ऑफसेट एरिया ज़रूर दीजिएगा, तभी आपको नेचुरल एयर वेंटिलेशन सब मिलता है। अगले वीडियो में और एक नया ब्लॉग के साथ हम आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, या फिर आप अपना व्हाट्सएप पर स्टेटस रखिएगा इस वीडियो का लिंक को। धन्यवाद।